नमस्कार, आप देख रहे हैं News4Bihar और मैं हूं आपके साथ चंदन कुमार चंचल। आज हम पहुंचे हुए हैं सारण जिला के तरैया प्रखंड अंतर्गत पोखरेरा पंचायत में, जहां पर सरपंच पद के उम्मीदवार सुधा देवी हैं और सुधा देवी के पुत्र दीपक सिंह उपस्थित हैं, जो चेहरा पहचान के मुमताज नहीं है। आपको बता दें कि शंकर सिंह के पोता और सत्येंद्र सिंह के पुत्र हैं, लौवा गांव निवासी, और हमारे साथ उपस्थित हैं बगल में। इनसे जानेंगे कि मन में कैसे ख्याल आया राजनीति में उतरने का। तो सबसे पहले तो मेरे चैनल में आपका स्वागत है दीपक जी।
जी बहुत बहुत धन्यवाद। और सबसे पहले मैं तरैया के जितने भी तरैया प्रखंड के पोखरा पंचायत के अंदर का जितने भी माता बहन और जनता है, सबका हाथ जोड़ के प्रणाम करता हूँ।
जी दीपक जी, फर्स्ट सवाल आपसे ये है, राजनीति में आने का मेन उद्देश्य क्या है आपका?
देखिए, राजनीति में आने का जो उद्देश्य है उसके पीछे दो कारण हैं।
जी।
एक, आज जो सामाजिक परिवेश बदल रहा है, देश बदल रहा है, समय बदल रहा है।
जी।
आज मेरे ख्याल से युवाओं को आगे बढ़ के आगे बढ़ के नेतृत्व का ख्याल रखना चाहिए। और मैंने पर्सनली जब सोचा कि किसी को समझाने से अच्छा है, किसी को बताने से अच्छा है कि खुद आके आगे से बढ़ के युवाओं का नेतृत्व करे, ताकि आगे जाकर युवा राजनीति में आए और इस समाज के और परिवेश को बदलें। और दूसरी बात कि जो इस वक्त सरपंच पद के जितने भी पावर होते हैं, आज के समय में पोखरा पंचायत के जितने भी सरपंच रहे हैं इसके पहले, सभी ने इस पद की गरिमा को घटाया है। और उन्होंने सिर्फ और सिर्फ जो सरपंच का पावर होता है उसको ये लोग सिर्फ कागज़ पर ही रखे हैं, धरातल पर नहीं उतार पाए हैं। और आज ज़रूरी है कि लोगों को सरपंच के जो पद है, उसका जो पावर है, उसके बारे में लोगों को जानकारी मिले और जो उसका उचित सहयोग है सरपंच के पद के द्वारा, वो लोगों को मिले।
जी।
और मैं चाहता हूं कि यदि, इसीलिए मैं इस चुनाव में उतरा हूं कि मैं आगे बढ़ के खुद नेतृत्व करके और लोगों को ये बताऊं कि सरपंच का पद का पावर क्या होता है। आप जैसे भी जानते भी हैं कि सरपंच एक न्यायिक पद है, तो सरपंच यदि एक चाहे तो 50% से अधिक न्यायिक चीज़ न्यायालय में नहीं जाए, जिससे लोगों के पैसों की बचत हो, क्योंकि आज की जनता जो गरीब जनता है उनके पैसे की बचत हो, समय की बचत हो और समय के साथ उचित न्याय भी मिल सके।
जी। जी। जी।
इसलिए मैंने सोचा कि हमें इस पद के लिए चुनाव लड़ना चाहिए।
जी दीपक जी, एक और सवाल आपसे, इससे पहले कभी आपकी चेहरा पोखरेरा पंचायत में दिखी नहीं, तो एक बार कैसे ख्याल आया मन में कि हम राजनीति करें और पोखरेरा पंचायत के नियुक्त करें?
देखिए चंदन जी, ऐसा है कि राजनीति मेरे परिवेश में है और आप पहले से जानते हैं, सब जानते हैं कि मेरे परबाबा चंद्रदेव सिंह, स्वर्गीय चंद्रदेव सिंह इस पंचायत का सरपंच रहे हैं और सरपंच रहते हुए इस दुनिया को छोड़ के चले गए।
अच्छा।
हम चाहते हैं कि उनके आदर्शों को पालन करते हुए जो उन्होंने जनता के सेवा के भाव को आगे बढ़ाया है, उसको मैं अभी आगे बढ़ाऊं और आगे जाके जो भी है लोगों के काम आ सकूं और लोगों के लोगों का जो सहयोग जो मिले यदि हमको तो लोगों का हेल्प कर सकूं, मदद कर सकूं, ताकि लोगों को ज़्यादा से ज़्यादा सहयोग किया जा सके।
जी बिल्कुल, अ, बहुत बढ़िया। अ, दीपक जी, एक और सवाल आपसे कि अगर आप इस पंचायत के सरपंच बन जाते हैं तो सबसे फर्स्ट काम क्या होगा?
देखिए, सबसे पहले जो यदि जनता हमें मौका देती है, हमारे माता बहन, हमारे भाई लोग हमें मौका देते हैं, तो सबसे पहले मैं जो ग्राम कचहरी हमारे पोखरिया पंचायत में बंद हो चुका है, बंद के कगार पर है, उसको मैं चालू करूंगा और जितने विवाद हैं कोशिश करूंगा कि ग्राम कचहरी में ही ख़त्म किया जाए, ताकि लोगों को अपना बात को उचित रखने के समय उचित रखने का मौका मिल सके और सही न्याय हो सके।
अ, बहुत बढ़िया दीपक जी, आपने जो अपना बातों को रखे, इससे अभी तक जितने हमने इंटरव्यू लिया था उससे कुछ अलग है और बहुत आपकी सोच जो है बहुत अच्छी लगी। और बहुत बहुत धन्यवाद दीपक जी कि हमारे चैनल के माध्यम से अपने दर्शकों को बताने की कोशिश किए, तो बहुत बहुत धन्यवाद। आप देखते रहिएगा News4Bihar.
बहुत बहुत धन्यवाद।